वो तो फड़ गया, उसमें गजान महानाज को मन से कहा प्रभू ये क्या लिला है आपकी मेरे को आकर यहां पड़े जाओ बोले में बाहर आगया और यहां आकर बैटा वहा हूँ और यह गुरुक्ष सुखा हुआ है इसको पत्य कहां से आए मैं कहां से लाओं मुझे कोई सा पत्य के लिए गुरु तुम कहीं भी हो गुरु भाग के आता है लेकिन तुम्हारा समखन सच्चा हुए यही सुधामा जिसके बारे में आपको आज बता रहा था वही सुधामा एक बार गुलोग में बैठे हुए थे राधा, कृष्ण और एक राधा की सखी थी जिसता र पिट जाती थी राधा कहीं बाहर एक मिनट के लिए गई विरिजा आई और कृष्ण के सामने खड़े खड़े लेगी और कहा कि एक बार मैं तुम से आलिंगन करना चाहती हुए तो कृष्ण ने का उसमें गल्दी की बात क्या है तो आजा जैसे ही आलिंगन करने के लिए राधा आगे राधा ने जब यह देखा तो अब बंगुला हुए उसने कहा कि तुम इसके साथ आलिंगन करते हुए अब कृष्ण तो वहां एक मिनट के लिए बूले राधा का गुस्ता तो बहुत तरना गुस्ता है वो गयव हो गया वहां रहे गई बापी बाप विचार बिची बिख्यर कर देने गया तो वहां उतने में सुधाम आगए शुदाम आकर देखते हैं, Obrigım बड़न को सुन्रा को वोगर व है है हुए यह राधा तुम इतनी घर्वाठ्यों करती हो ये प्रिष्ण की इच्छा है किसी के साथ रहे किसी के साथ ना रहे तुम्हें को इतना गर्व है कि तुम्हारे साथ ही रहे तुम क्या चाहती हो एक प्रिष्ण की इच्छा से जीते हैं तुम्हारी इच्छा से नहीं यह जैसे ही कहा राधा को गुस्सा आया और उन उसमें स कि तुझ दामा को शाफ दे दिया कहां कि तु राक्षस यूनिमें चनमा ले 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 तु चला जा यहां से प्रिश्न प्रकट गए रगट वोकर रधा के तरफ दिखा और रधा इतना उस्सा अच्छा नहीं एक रोत तुम किसके उपर कर रही है मेरा सका मैं इसको चाहता ह करना तुन्हें क्या किया मेरे अगर सुधामा को कुछ हो गया तो मैं यहां नहीं रहूंगा राधा में चले जा रहा है तब राधा को अपने गल्टी का एहसास हुआ कि कृष्ण मेरे से भी जादा मेरे उनके सखा सुधामा को फ्रेम करते हैं और राधा ने कहा मेरी मेरे गल्या तो कृष्ण कहते हैं मैं राधा के लिए राधा से जैसा भी जूड़के नहीं रह सकता सुधामा मैं तेरे से भी जूड़के नहीं हुपता तुम्हाइब करते मिया बच्मन का मित्र है मैं तुझे अगर भारत देश में एक सब और्स हैं तो वह गोश्य में ए द्यामा जैसे ही कृत्वे पर आए शंखचूड के नाम के राक्षा सुनी में पैदा हो और शंखचूड होते हुए तो पहले से कृष्णा भक्त थे और वो अपने भक्ति के संसार को जीत लिया और वो अपना काम कर रहे थे तो वह जो विरिजाती उसको शाथ देने के करण विरजा भी दुनिये होगी कहते थे हैं कि सुदामा ने बहा था कि कृष्ण की कृष्णा कर तुझे छोड़ देते हैं तो मैं तुझे देख लूँगा अगर राधा के शाप से तुझे देख लूँगा इसा सुदामा का कहना था और कृष्ण ने कहा कि एक पल के लिए मैं विरजा को तेरे पास छोड़ता हूं तुझे देख लेना और विरजा ही बाद में तुलसी के रूट में अवतरी थुए और उस शंखचूड रक्षस के साथ तुलसी का ववाह हो गया तुलसी के ववाह होने के पास दोनों बहुत ही सुंदर से अर्टा के साथ संसार कर रह है अगर तुम उसको अपने कभजे में नहीं लेते हैं आप सेमित नहीं करते हैं तो वह कल के इंद्र इंद्र कभवी पर भी आतर बैटेगा शंखचूड को आप रोक लो लेकिन किसी में भी शक्ति नहीं थी इस शंखचूड को रोक सके क्योंकि क्रिश्ण की प्रिया विर और यह शक्ति भवाद शिव नहीं प्रदान की जब यह बास सब के बास जाकर शिव को पता पता चला कि शंखचूड को जीतना कठिन है तो शिव जी आ गया और शंखचूड को बिला कर कहा शंखचूड तुमान जा इंद्र की पद्वी इंद्र को दे दे और देवताओं क करते ही होगा मैं तो इस राज्ज को मैं राज्ज का करते ही होगा आपको जो करना है करो शिव जी ने अपने पुतर सुब्रणने को कार्तिए को उद्ध के लिए बेजाओं सारे देवताओं युद्ध करने के लिए उनकी पास आए लेकिन शंखचूड को कोई भी जीतन है क्योंकि तुलसी भी भगवान शिव और शक्ति की अरभना कर रहे थी और शंखचूड भी शिव शक्ति की अरभना कर रहे थी जब सारे भद्रकाली आए काली आए देवताय हैं लेकिन कोई भी शंखचूड को मान नहीं सका तब सभी ने जाकर कहा कि ये शंखचूड मर नह विष्णों आप कुछ पताओं इसमें क्या राश्य है तो और ने कहा कि है शुव जी मैं आपसे बात कहता हूं तुलसी भी कृष्ण की कृष्ण से आलिंग लिए हुई एक जिप्य शक्ति है जो मैं जिस प्रकार कृष्ण के कृष्ण को या राम को राम नाम करते हुए मैं करता हूं वह भी प्यार करते है जग तक शमकचुड की पति तुलसी पतीत ब्रता बंकर बैटई वह और हऑ्सक्ति की पूजा करदे शुष्ट राम ना करते है उसे तुम जीतने साकोगे शक्षा तुम शीव भी को नहों तो उसे जीतने सपागे फिर क्या करना होगा ऐने अगर और इसको जीत नाहीं सकते तो हम यह क्या करना होगा तो तुम्हें भी शिवशक्ति की आराधना करने है कि शिवश्रय हें भगवान विश्णों आप कुष्क्ट करो आप कुष्क हे माश उशक्ति आप तो इख शंख चुड अपने पत्नी से अलग नहीं होगा और जब तक शंख चुड को तुरसी की पतीवरता का धर्म का भांग नहीं होगी तब तक तुर शंख चुड को माँग नहीं सकते। तो विरिजा के सामने विष्णु गए और उन्ने क्रिष्ण के रुप में उसको दर्शन दिया और कहा मैं क्रिष्ण हूं और उसको पूरे जन्म का उस पूरे जन्म को याद दिलाए जैसा है उसको पुट जन भी यरादाई कि मैंने कृस्ट आलिंगन किया था तो दृज़ा फिर पुट जारत आलिंगन कर ले और उसका पति व्रता का धर्म खतम हो गया चुंकि उसको पुट जन में कृस्ट के साथ प्रेम की थी अब जब शिव जी आये पुष्टो रुष्टी हुई तो सभी ने कहा शंखचुड जो फिर अपना पूर बनकर सुदामा बनकर आये और कहा कि व्रभू ये सब इतनी कहानी हो गई लेकिन आपके एक बात तो बताओ कि मुझे शंखचुड आपने किसने रक्षस के रूप में बनाया है मैं तो कभी आपको छोड़के रहा ही नहीं अब ये अब मैं कैसे रहूंगा कहते हैं कि वहीं शंखचुड समुदर के कोई दिर पर शंख बने जो देवताओं के हात में बैठे रहते हैं शिव जी के हातों से मारा जाने के कारण शंख से कभी भी शिव जी की पू दिर याद में मैं तो अपने हात में पकड़ता हूं और शंख उन्होंने अपने हात में लिया और विश्टु भगवान को के वल शंख से अभिशे करना चाहिए और सुदामा की भक्ति के कारण ये हुआ है ऐसा देवी भागत में लिखाओं मैंने के रहा हूं ये सारी निश्थावान था। आप भी अपने जीवन में, अगर अपने कारे के परिती अपने गुरू के पुरू की निश्थावान है, और शिवशक्ति योग को करके चलते हैं, तो आपके जीवन में भी कुछ, किसी प्रकार की कमी नहीं हो यह साधना यह यह शुशक्ति की साधना आज हमारी भपती ना रहा है यह शुशक्ति के रूट में है यह पहली बार आज तक किसी ने शायद यह साधना नहीं प्रदान की होगी और यह गुरुजी के डैरी में लिखी होगी साधना है गुरुजी जीवन में आज तक तुमने देखा है कि कोई भी साधना करते हैं कि हम भगवान से प्राठना करते हैं कि भगवान वरी इच्छा पूर्णकर हो और भगवान इच्छा पूर्णकर में गयाते हैं लेकिन जो ये शिवशक्ति साधना करता है उसके कष्टों में स्वें भगवान बाग क्याते हैं मेरे शिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् देखूंगा इस प्रकार ओ देवता ओ सेष्टता इस शक्ति की शिवशक्ति की साधना करवे हैं आपको एक बात पता है भरदवाश महारशी थे तो भरदवाश महारशी की पत्नी और उनको दो बच्चे हुए जब वो जंगल में जा रहे थे तो पत्नी को बच्चा हुआ और यह तो वो अपने बच्चों को या पत्नी को पालने के शक्ति भी ने थे उनके पास उतने गरीव थे तो उनके जंगल म चले जा रहा हूं और भरतवार इंको छोड़के चले तो पत्नी ने कहा जब तुम मुझे छोड़कर जाना चाते हो तो मैं के उसलिदा आप मैं भी चले जाते हूं और उस बच्चे को पीपल के जाड़के नीचे डाल गिया और वे पत्नी भी चले गई उसकी नीचे उस चुणे जाता तो कोई बच्चा चुणे नहीं देता जो चुणे गया तो रहने लगता है अगर कोई चुणे नहीं तो वे यसा ही पड़ा रहता है वो फीपल के फ़ल उनको पत्तों को उसकी नीचे चाय में बटकर पत्तों से की लिए पान के साथ तो दिन दिन बढ़ता लेकिन वो शिवशक्ति साधना जो यक्षगंदर उटीनर करते थे उसका पानी उसको पुछ रखे गए और उसको पानी पिला कर उसको देखे गए उजो कलेश में पूल्या करते थे हर साल वो लोग आते थे हर साल उच्छिड़के जाते थे और वो बढ़ता गया बच्चा ब उटो एकी आतना बड़ा हुग मैं अकराया उसका यहां इतना बड़ा हुगिया तो इसका अब को साधना期क बात है अगर नारल महारशी हो के Bu zus descriptive आउप कि अबिए इस इना को पुछा मेरी ऑशी स्थिति होने का करण क्या है। तो नारद महारश्ण ने छूटते ही कहा तुम जहां पल रहे थो तो तुमारी पिता को तुमारी माता को और तुमारी को साड़े-सादी चल देश्टा ने पगड़ लिया था। बस पीपल के नीचे बैठे हुए पीपल ने उस पीपलाद ने देखा और कहा कि वो शनी रहता कहा है उन्हें आकाश में ग्रह मंदल में रहता है है शनी तो कहां भी हो यह मिनट में नीचे आजाना चाहिए गुला एक मिनट में मैं शिवशक्ति साधनागर करता हूं तो नीचे गितने पॉंट उड़ गया लगड़ दो ने रेखा शनी को और उनने अपना तीस राम ठोला और शनी जलने लगे शनी जोर से अपने पिता सूरे नाराण भवान को पूछा कि एक मुझे जला देरा है देखो शूरे नाराण भागते हुए आये और पुपलाद को हा जलने लगड़े हो गए और लंगड़े हो गए मंदग रहा जाता है उधीमा दीमा लंगड़े लंगड़े चलते तब उनने कहा कि इसे ख्षमा कर दो तो पिंपलाद ने शनी की उपर देखकर कहा फे शनी तुम मुझे बचन दो कि तुम आच साल के बालक तक जिसके माता आठ साल हुए तक मैं उसे कोई कष्ट नहीं पहुंचा हो दूसरी बार जिसके माता पिता नहीं अनाथ हो उसको तुम साहता करोगे उसको कष्ट नहीं दोगे यह वचन दो उनने का यह वी वचन देता हूं कि जो अनाथ है मुन की साहता करूंगा तीसरा वचन तो आप मत मैं बोलता हूं किया जो भी पिपलार का नाम जोर से जंगल में पुकालेगा उसको शनी कभी रशन नहीं पहुंचाएगा यह मेरा वचन है आई सक्षनी महराज ने कहा इसलिए आप अर्स्तोत्र बढ़ते हैं तो पिपलार का नाम दिया जाता है उस रुशी का नाम उस दे झाल झाल झाल